Object at two F one. तो अब देखिए ये एफ वन है और ये टू एफ वन है। टू एफ वन के ऊपर रख दिया, ये एफ वन है, F two sorry, and this is two F two. ठीक है, तरीका वही, एक रे यहाँ से पैरेलल गई, ये पैरेलल गई, after refraction it will pass through focus, तो ये फोकस से पास करवा दो। आप भी जब बनाओगे बिल्कुल फोकस से इसको पास करवाओ। और ये दूसरी रे ये ऑप्टिकल सेंटर से पास हो गई, ये यहाँ पे जाएगी, ये यहाँ पे जाएगी, दोनों इंटरसेक्ट यहाँ पे हुए। तीसरा इसमें नहीं बना है लेकिन हम बना सकते हैं। तीसरे के लिए, तीसरी अगर फोकस से पास हो रही है तो ये after refraction it will become parallel, और आप देखोगे कि ये भी इसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है। ठीक है, तो इसमें अगर हम देखें तो पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट ये एट टू एफ वन है, ये टू एफ वन पे रखा। पोजीशन ऑफ द इमेज आप देखोगे यहाँ पे टू एफ टू पे आ रही है, तो अगर यहाँ पे टू एफ वन पे रखा तो टू एफ टू पे इमेज इसकी फॉर्म हो गई। फिर साइज ऑफ द इमेज आप देखोगे अगर यहाँ पे रखा तो उसी के बराबर साइज आ रही है, और जबकि इसकी पिछली वाली जब वो हमने देखा था तो पिछले वाले केस के अंदर इसकी इमेज छोटी थी, यहाँ पे सेम साइज हो गई। फिर nature of the image, this is real and inverted. Real इसलिए क्योंकि इसको हम उसमें स्क्रीन के ऊपर ऑब्टेन कर सकते हैं, और इधर ये एरो ऊपर है लेकिन यहाँ पे ये इमेज इन्वर्टेड बन रही है। अब ये एफ वन था, ये टू एफ वन, यहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर, ये एफ टू और ये टू एफ टू। ठीक है, अब, अ, देखिए पिछली बार हमने टू एफ वन पे रखी थी तो टू एफ टू पे इमेज बन रही थी और सेम साइज बन रही थी। यहाँ पे अगर हमने ऑब्जेक्ट ए बी इन दोनों के एफ वन और एफ टू के बीच में लिया तो ये वाला केस हम कंसीडर कर रहे हैं। इसमें से फिर एक रे पैरेलल चली, वो after reflection, refraction it will pass through फोकस, ठीक है। दूसरी ये ऑप्टिकल सेंटर से चली तो ये एज इट इज अनडेविएटेड चली गई, ठीक है। अब यहाँ पे तीसरी नहीं बना सकते क्योंकि तीसरी अगर आप बनाएँगे तो ये देखिए तो Lens के भी उधर से हो चली गई, तो इसीलिए तीसरी की जरूरत नहीं है, दो से ही इमेज फॉर्म करेंगे। और जहाँ पे ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं ये बी डैश और यहाँ पे ए डैश। अब देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट छोटा था लेकिन इमेज बड़ी हो गई है, इन्वर्टेड और रियल भी है क्योंकि इसको भी ऑब्टेन कर सकते हैं। तो हमने ये देखा था कि अगर टू एफ वन के पहले अगर रखते हैं तो ऑब्जेक्ट की इमेज छोटी बन रही थी, एफ टू और टू एफ टू के बीच में बन रही थी। लेकिन जब इसको एफ वन और टू एफ टू के बीच में ले रहे हैं तो इसकी इमेज बड़ी बन रही है और टू एफ टू के दूसरी साइड बन रही है। मतलब एक दूसरे के कॉन्वर्स टाइप की चीजें हैं कि अगर हम ऑब्जेक्ट को टू एफ वन के इधर रखेंगे तो इमेज एफ टू और टू एफ टू के बीच में बन रही है, और यहाँ पे ऑब्जेक्ट बड़ा था, इमेज छोटी थी। लेकिन जब इसको एफ वन और एफ टू के बीच में रख रहे हैं ऑब्जेक्ट को, तो इसकी इमेज टू एफ टू के दूसरी साइड बन रही है, उससे भी दूर बन रही है, लेकिन इमेज बड़ी बन रही है, ठीक है। तो पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट ये एफ वन और टू एफ वन के बीच में है। पोजीशन ऑफ द इमेज ये बियॉन्ड टू एफ टू है, this is beyond two F two. Size of the image ये देखो ये बड़ी है, तो this is enlarged. Then nature of the image अगर हम देखें तो रियल तो है, इसको ऑब्टेन कर सकते हैं स्क्रीन पे, और इन्वर्टेड भी है, ये उल्टी भी बनी हुई है। नाउ नेक्स्ट केस इज, तो हमने पहले ये F one, F two, sorry, two F one, two F one, then this is F2 and this is 2F2, ठीक है। अच्छा, तो हमने सबसे पहले तो टू एफ टू का एफ वन के दूर ली, उससे भी दूर लिया, फिर एफ वन के टू एफ वन के ऊपर, फिर बीच में, और अब आ गया एफ वन के ऊपर। तो जब एफ वन के ऊपर ऑब्जेक्ट रखेंगे, एक रे पैरेलल, पैरेलल वाले, after refraction this will pass through focus F two.
और जो ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है वो अनडेविएटेड जा रही है। You will find that both these rays are parallel, ये एक दूसरे के पैरेलल हो गई, मतलब ये इन्फिनिटी पे मिलेगी, इन्फिनिटी पे बनेगी। और ये वहाँ से इन्फिनिटी से अगर इसको, अ, परपेंडिकुलर ड्रॉ किया तो this will be highly enlarged, will it be? तो यहाँ पे अगर हम देखें position of the object we kept at focus F1, position of the image at infinity, बिल्कुल ऐसा ही हमने मिरर में भी देखा था कि अगर हमने फोकस पे रख दिया तो इमेज इन्फिनिटी पे बन रही थी। Then size of the image, this is infinitely large और हाईली एनलार्ज, क्योंकि इन्फिनिटी पे मिल रही है तो वहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो बहुत बड़ी इमेज है। नेचर ऑफ द इमेज, अब देखिए दूसरी साइड है, सो दिस इज रियल, और हर इमेज इसके अंदर इन्वर्टेड ही बनती है। तो जैसे हमने मिरर के केस में देखा था कि कॉन्केव Lens के अंदर, कॉन्केव मिरर के अंदर हमने छह डिफरेंट, अ, पोजीशंस देखी थी और उसकी इमेज फॉर्मेशन देखी थी। इसी तरह से हम यहाँ पे हमने देखा कॉन्वेक्स Lens के लिए छह पोजीशंस देखी और कॉन्केव Lens के लिए हम केवल दो पोजीशंस में ऑब्जेक्ट रखेंगे और हम इमेज फॉर्मेशन देखेंगे। तो पहला ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी, तो कॉन्केव Lens के अंदर अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो इन्फिनिटी पे, इन्फिनिटी से जो रेज आती हैं वो पैरेलल आती हैं, और जो रेज पैरेलल आती हैं वो ऐसी प्रतीत होती है कि फोकस से आ रही हैं, ये डाइवर्ज होती हैं। तो यहाँ पे ये रे आई, इसके बाद में ये यहाँ से डाइवर्ज हो गई, ठीक है, ये डाइवर्ज हो गई। इसको अगर पीछे की साइड बढ़ाएँगे तो हम देखेंगे कि ये फोकस में आ रही है। ऐसे इसको भी, ये भी जब रिफ्रैक्ट होगी तो दूर हटेगी, दूर हटेगी। इसको अगर पीछे की साइड अगर हम बढ़ाएँगे तो ये फोकस से आती हुई महसूस होगी। मतलब अगर position of the object this is at infinity, then position of the image ये कहाँ पे आ रही है, फोकस पे आ रही है। एट फोकस F1 ही ये आएगी। ये F1 है और ये F2 है, ये ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है।
और साइज ऑफ द इमेज कितनी है? अब ये तो पॉइंट इमेज है, तो highly diminished means this is point sized. और what is nature of the image? अब देखिए इसको हम पर्दे पे तो ले नहीं सकते, तो यहाँ पे ये वर्चुअल है, but on in this case this will be erect. Okay, then next position is object between infinity and optical center. तो इन्फिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के अगर बीच में हो, ये फोकस F1 है, ठीक है। अब यहाँ देखिए, ये अगर ऑब्जेक्ट है, यहाँ से जो भी रे जा रही है after refraction it will diverge. Diverge हुई, इसको अगर पीछे की साइड बढ़ाएँगे तो ये पीछे की साइड ये फोकस F1 से आती हुई महसूस होगी, है ना। और दूसरी, दूसरी जो ऑप्टिकल सेंटर से जाती है वो अनडेविएटेड चली गई, अनडेविएटेड चली गई। ये दोनों जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है तो ये इसकी इमेज हो गई। तो ऑब्जेक्ट बड़ा है और इसकी इमेज छोटी है। आप देखना, अगर कभी दूर वाला चश्मा अगर आप देखेंगे तो उसको थोड़ा सा दूर से देखना, उसमें ऑब्जेक्ट की जो इमेजेस है छोटी-छोटी सी दिखाई देती है, और जितना ज़्यादा मोटा चश्मा उतना पतले, इतने छोटी-छोटी सी इमेजेस हमको दिखाई देती है। तो इस केस के अंदर position of the object, this is between infinity and optical centre, इन दोनों के बीच में है। अब position of the image, position of the image अगर हम देखें तो ये कहाँ पे, ये ऑप्टिकल सेंटर यहाँ पे है, ठीक है। तो F1 और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आ रही है, F1 और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आ गई। अच्छा, ये ऑब्जेक्ट बड़ा था, ये इमेज छोटी है, mean size of the object, uh, image is diminished. Then nature, अब यहाँ पे इसको ऑब्टेन तो कर ही नहीं सकते थे, वर्चुअल है, लेकिन ऑब्जेक्ट की इमेज खड़ी है, मीन दिस इज इरेक्ट। तो इस केस के अंदर ऑब्जेक्ट की इमेज छोटी होगी और सेम इरेक्ट होगी, इट विल बी, मतलब सीधी सीधी सी हमको इमेज दिखाई देगी। So these are 6 plus 2 cases in spherical lenses. Then now next, sign convention for spherical lens, ये बिल्कुल उसी तरह का है जैसा हमने मिरर के केस में देखा था। तो The object is always placed to the left of the lens. This implies that the light from the object falls on the lens from left hand side. All the distances are, uh, measured from the, uh, optical center, from ये पोल की जगह this is optical center. Then all the distance measured to the right of the origin वो पॉजिटिव होंगे और जो डिस्टेंसेस, uh, लेफ्ट साइड वाले होंगे they will be negative. जो ऊपर होंगे measured perpendicular to and above the principal axis they will be taken as positive, और जो नीचे की साइड होंगे they will be taken as negative. तो ये बिल्कुल उसी तरीके का है जैसा कि हमने मिरर में देखा था। अब हम आ जाएं, जैसा मिरर में हमने मिरर का फॉर्मूला देखा था, इसमें Lens के अंदर Lens का फार्मूला है और Lens का फार्मूला है, this formula gives the relationship between the object distance. ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को हम u लेते थे, पहले भी u लिया है और अभी भी object distance is u and image distance we are taking v and focal length f. तो 1 upon v minus 1 upon u is equal to 1 upon f. ठीक है। अच्छा, मैग्निफिकेशन फार्मूला भी होगा इसमें भी, क्योंकि जैसे मिरर के अंदर छोटी बड़ी इमेज दिखती है तो वहां से मैग्निफिकेशन फार्मूला होता है, तो यहाँ पे भी मैग्निफिकेशन फार्मूला होगा। And this magnification formula is height of the image means h dash upon height of the object, this is h. और ये यहाँ पे भी जो फार्मूला है ये u और v के फॉर्म में भी है, h dash upon h is equal to v upon u. तो यहाँ पे भी इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस जो बनेंगे, इसमें चार में से कोई सी भी तीन चीजें दी हुई होगी, हम चौथी निकाल सकते हैं। इसके अंदर u, v और f कोई सी भी दो चीज दी हुई होगी तो हम तीसरी निकाल सकते हैं। Now we will see example based on it. A concave lens, पहली चीज तो concave lens आ गया, has focal length of 15 centimeter.
At what distance should the object from the lens be placed? तो ऑब्जेक्ट की लेंथ डिस्टेंस पूछा हुआ है, so that it form an image at 10 centimetre from the Lens. तो 10 सेंटीमीटर पे ये हो रहा है। तो यहाँ पे F, अब देखिए कॉनकेव Lens है, कॉनकेव Lens में ऑब्जेक्ट यहाँ पे होता है और इसकी इमेज भी यहीं पे फॉर्म होती है, है ना। तो ऑब्जेक्ट जो है उसका डिस्टेंस u वो नेगेटिव होगा और v भी नेगेटिव होगा और f भी नेगेटिव होगा, है ना, because all these are on this side. तो f is equal to focal length, this will be minus 15 centimeter, ठीक है। और, आ, यहाँ पे दिया हुआ है, um, at what distance should the object from the lens be placed, means u is equal to we want to find so as to form the image at 10 centimeter from the lens, means v is also given to be equal to, देखिए इसकी इमेज भी इसी साइड बनती है, so this is minus 10 centimeter, ठीक है। हमको u निकालना है। We know 1 upon v minus 1 upon u is equal to 1 upon f, right? So 1 upon v means 1 upon minus 10 minus 1 upon u is equal to 1 upon f means 1 upon minus 15, ठीक है। इसको u को उधर शिफ्ट कर लो, इसको इधर शिफ्ट कर लो, तो ये प्लस हो जाएगा, मीन्स 1 अपॉन 15 और minus 1 upon 10 will be equal to, ये उधर गया तो प्लस हो गया तो 1 upon u, right? Means 1 upon u is equal to, we can take LCM, LCM will be 30, right? तो यहाँ पे this will be 2 minus 3, mean this is minus 1 upon 30. So u will be equal to minus 30 centimeter. मतलब ऑब्जेक्ट यहीं पे ही होगा, वो वैसे भी ऑब्जेक्ट तो लेफ्ट साइड में ही लेते हैं और लेफ्ट साइड है मतलब वो नेगेटिव है, ठीक है। And find the magnification produced by the lens. So magnification will be, magnification we have seen this is V upon U, means V is minus 10 and upon U is minus 30. So minus and minus will cancel. So this is 1 upon 3. इसका मतलब क्या है कि ऑब्जेक्ट जितना है उसकी इमेज उसकी वन थर्ड होगी, है ना। तो ये मैग्निफिकेशन मतलब वो छोटी इमेज उसकी बनेगी। This is the meaning of this.